कानन इंटरनेशनल गुजरात भारत में सबसे पुराने सबसे बड़े और सबसे अनुभवी विदेशी शिक्षा सलाकारों में से एक है जिसकी पूरे भारत में प्रमुकु पस्तिती है 1996 में स्तापित कानन इंटरनेशनल वरोदरा में एक छोटे से 1200 वर्गफीट के कारियालेस्तान से विकसीत होकर आज एक लाग वर्गफीट में फहला संसान है जिसकी पहली ब्रांच महराश्टर के नाकपुर में लाँच की गई है आपको बता दे कि कानन सीओ की नाकपुर में पहली ब्रांच है जिसका रविवार को कानन सीओ की प्रोजिक्टेड सुधाशु बाशपे न्यू होरिजाइन पब्लिक स्कूल के डारेक्टर कमलाकर उतखेडे पूर्वविदायक दिनानात पडोले पूर्वपारशत किशोर कुमेरिया और कानन सीओ नाकपुर के डारेक्टर रौनक उतखेडे की मुख्य उपस्तिती में उतखाटन हुआ इस समय पूर्वविदायक दिनानात पडोले पूर्वपारशत किशोर कुमेरिया द्वारा बधाई देते हुए कहा कि कानन सीओ के कारण अभ्यहा के चात्रो को विदेश में शिक्षा लेने में आसाली होगी इसके लिए कानन सीओ नाकपुर के डारेक्टर रौनक उतखेडे के इस पहल की उन्होंने सरहाना भी की है सर्व प्रतम मी कमलाकर उत्खडे आणि तैंचे टीमच अभिनंदन करतो कि नाकपुरात केनन.com ही सोंस्ताय आनों इथले बोनार विद्यार्थाना एक चांगल मार्कदरशन केंदर याटिकने उपलब्द करुंदीला जैची आज आउशक्ता होती आणि अशा केंदराची नितांत गरत अस्ताना कमलाकर उनी जो पुडाकार गेतला योड़ो मुटे इन्वेस्पेंट केला तो अपिक्षाशी है कि याचा नाकपुर करनी लाप घ्यावा तरस तेंचे प्रहतनाला फोहीन और माजी नागरिकाना विनंतिया कि तेंची जास्ती जास्त लाप कानन.co चा माध्यमातून आपले नाकपुर मदे या दिघोरी अशिर्वाद नगर दक्षिनवी भागा मदे एक चांगला उपक्रम आपले नाकपुर शहराज चा विध्यारतना साथी मुलान साथी कमलाकर जी उतकडे रवनक उतकडे आनी उतकडे परिवाराचा माध्यमा जाले मी उतकडे परिवारान ना वाया थरपे सुवेश चा देतो आज ही काडा जी गरद आहे कि जो तो विध्यारती यहला विध्यारत जायता है परन्तु प्रॉपर मारग दर्शन पाई जे आनी त्याच उतकडे शाने आनी चांगला मारग दर्शन या इसुन होना रहा ह अश्यम अलापूर्ण विश्वास है मी परत यहना उतकडे फैमिला पुर्ण अच्छा कुप-कुप सुवेश चा देतो वीजा सलाकारों और आंतरराश्ट्रिय परिक्षाओं की कोचिंग के लिए कानन इंटरनेशनल के भारत भर में कई कार्याले है कानन इंटरनेशनल के अउसर प्रतान कर रहा है ऐसी जानकारिक कानन सीओ के प्रोजेक्ट हेड सुदानशू बाचपई द्वारा दी गई है यह ब्राइंट पिछले 25 सालों से स्टूडेंट्स को हेल्प कर रहा है जो कैनेडा यूस यूक ऑस्ट्रेलिया जर्मनी इन कंट्रीज में अपना फ्यूचर देखते हैं इन कंट्रीज में अपना फर्दर स्रेडिस के लिए जाना चाहते हैं आपको मालू में कि इंडिया में कॉंपिटीशन बढ़ रही है दिन पर दिन आफ्टर 12 स्टूडेंट्स अगर चूस करना चाहते हैं कि उनके पास क्या उप्शन से इंडिया में तो कॉंपिटिटिव एग्जाम स्टफ होते जा रही है अच्छे कॉलेजिस में इंट्री कर करते हैं तो जो आपका रिटन और इंवस्टमेंट आपको मिलता एजूकेशन के टर्मस में वह बहुत ज्यादा हाई हो जाता है पर इंडिया में कि बहुत सारी कंपनी इस मार्केट में जो काम कर रही है वह अनॉर्गेनाइज तरीके से काम करते हैं उनके पास प्राक्टि सब्सक्राइब करते हैं और यह सारी सर्विसेज जिसका बहुत स्ट्रोंगोल्ड आज तक कंपनी का गुजरात तक लिमेटेट रहा है जो आपको पता है इंडिया का वन उफ बिगेस्ट अब्रोड मार्केट है जहां से मैक्सिमम स्टूडेंट बाहर जाना प्रिफर करते ह है यह सारी सर्विसेज अब हम रेपलिकेट करने वाले हां नाकपूर के सेंटर में सो एनी वन जो भी बाहर जाने-क आपके बाहर को चा मैंultan इस समय कानन की यू नाकपूर के डाइरेक्टर रौनक उत्खेडे ने बताया कि कानन एक स्टड़ी अब्रॉड के विशे में काम करता है साथ ही जो छात्र विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं उन्हें गाइडन्स करता है कानन एक पारदर्शी है इसलिए इसकी फ्रेंच कि अब्रॉड के विशे में काम करता है बच्चो को गाइड करता है किस तरीके से उन्हें आगे बढ़ना चाहिए अपनी यूनिवर्सिटी चूज करने में उनकी स्ट्रीम चूज करने में इंडिया से बाहर जह वो अपने देश से और अपने घर्वालों से दूर रहते है कि अब बेसिकली यहां पर बहुत सारी चाहिए और है ना पूर में भी बट चूज करने की पीचे का डिजन यह ओर किसी और कंपनी का ब्रांड में प्रेंट द फ्रशाइज ना लेने का जी रहता कि का अणन का जो ठ्रांसपरंची है इस शेत्र में ए रांसपरंची सबसे तो तक पर प्रसेस करना बहुत दिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि एक पेरेंट तो कभी जा कर देखता नहीं है कि बच्चे का अकॉमोडेशन कैसा है वो किस तरीके से वहां पहुच रहा है बच्चा सही सलामत है या नहीं है वो तो हम पर डिपेंड करती है एक चीज राइट जो यहां पर ट्रांश्फिन सी होना काफी ज़रूरी है और देख पाई ओक PR5 काम करने का इनुक्त तरींस में का संदिदा देशों की शिक्षा बाजार और शिक्षा नीतियों का लगातार सर्वेक्षन और अध्यान करता है हमारे सभी अध्यान मेट्रियल और कांस्लिंग प्रैक्टिस इनोवेशन की इस भावना और हमारे कठोड रिसर्च को दर्शाती है कैमेरा परसंद राश्कुमार मो बापुर